हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सभी दोस्त जो है नोटबुक और पेन लेके बैठ चुके होंगे, ठीक है। अपना आज का भी वीडियो जो है धमाकेदार क्वेश्चंस जो है अपने करने वाले हैं, जिसमें कि जीके और जीएस ऑलमोस्ट आपको मालूम है हमारा कवरिंग जो रहता है वो जीके जीएस में रहता है, ठीक है। जैसे कि आपके लिए अपडेट के लिए बता दूँ, 32 मार्क्स जो है पास मार्किंग के हैं, ठीक है। तो चलिए जीके जीएस करेंगे। जीडी वाले दोस्त, ट्रेड्समैन, ठीक है, clerk, technical, nursing assistant, most important question रहने वाले हैं आप सभी दोस्तों के लिए। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू पहले क्वेश्चंस के साथ। जो दोस्त कुछ नए हैं अपने चैनल पे, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर ले दबा के, और सभी दोस्तों को अंत तक बने रहना, लास्ट तक बने रहना, ठीक है। और लाइव चैट भी खुला है और कमेंट बॉक्स भी, ठीक है। सभी दोस्तों को आंसर देते जाना है। और टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। वहाँ पे आपको जो है pdf दे दूंगा इसका, ठीक है। जो भी क्लास रहेगा इसका pdf वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हम अपना देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, मिखेल के रिलेटेड है, ठीक है। मिखाइल कास्त्रिकोव, ठीक है, के प्रसिद्ध अन्वेषक, प्रसिद्ध एक्सप्लोरर क्या है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं उम्मीद करूंगा आपको इनके बारे में मालूम हो, ठीक है। अगर तो आपको इनके बारे में मालूम है, ठीक है, तो आपको मालूम होगा इनके एक्सपेरिमेंट का जो इनमें है, ठीक है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो इनका एक्सप्लोरर है वो क्या है, ए के फोर्टी सेवन, ठीक है। नहीं समझ आ रहा, सुनिए, ये डेवलपर हैं, ठीक है। इन्होंने डेवलपिंग की है, डेवलप की है ए के फोर्टी सेवन जो है, ए के एम जिसके कहते हो आप, ठीक है, वो जो है वो इनके द्वारा असॉल्ट राइफल जो है उसके ये मास्टर रह चुके हैं। पर ये है कौन? ये है रशिया मिलिट्री के जनरल, ठीक है, जनरल हैं रशिया मिलिट्री के, रशियन आर्मी के, ठीक है। ये ए के एम का जो कॉन्सेप्ट है ये इन्हीं के द्वारा बनाया गया है, कह लीजिए। मशीन गन हो गए, असॉल्ट राइफल हो गए, इसमें ये मास्टर थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीबीसी मीन्स, ठीक है। बीबीसी ये ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग जो होती है, ठीक है, बीबीसी न्यूज़ का एक नेटवर्क है, ठीक है, जो कि आजकल हिंदी में भी आ चुका है, पहले एक सिर्फ ये इंग्लिश में ही था, ठीक है। तो ऑप्शन ए इसमें सही रहेगा। यहाँ पे इन्होंने फुल फॉर्म जो है वो पूछी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या कहता है, राउंड नहीं नहीं टेबल टेनिस, ठीक है। टेबल टेनिस के रिलेटेड क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा खिलाड़ी है जो भाई टेबल टेनिस से संबंधित है, ठीक है। इसमें से ये तीनों खिलाड़ियों के जो नाम दिए गए हैं, ये तीनों के तीनों खिलाड़ी टेबल टेनिस के प्लेयर हैं, ठीक है। तो इसमें हमारा आंसर क्या रहेगा, आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। बहुत बढ़िया, सभी दोस्त जो हैं लाइव चैट में आंसर देते जाइए, ठीक है। अपना स्कोर बताइएगा लास्ट में मेरे को कि थर्टी आउट ऑफ जो है आपके कितने जो है दोस्तों सही जा रहे हैं, ठीक है। उससे आपकी तैयारी का पता चलेगा, आपको पता चलेगा कि कितने हो रहे पा रहे हैं अपने से। हॉकी के रिलेटेड बात की गई है भाई कि हॉकी जो है एशियन गेम्स में जो है इसे कब इंक्लूड किया गया था, ठीक है, कब इंक्लूड किया गया था हॉकी को, ठीक है।
तो हॉकी को जो है 1958 में इंक्लूड किया गया था। इसके रिलेटेड एक और चीज़ बता दूं, हॉकी को जो है इंडिया की नेशनल गेम कहते हैं, ठीक है, हॉकी को भी कहते हैं और कबड्डी को भी कहते हैं, ठीक है। ये बस कहने की बात है, ठीक है, कहने के बेस पे इन दोनों को नेशनल गेम कहते हैं इंडिया की, बट ऑफिशियली जो है अभी तक कोई भी गेम जो है रिकॉग्नाइज नहीं की गई है as a national game of India, ठीक है। बट हम कहते हैं हॉकी और कबड्डी जो है नेशनल गेम है इंडिया के, बट एक्चुअल में अभी तक ऑफिशियली जो है कोई भी गेम जो है वो नहीं की गई है, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन देखिए भाई, ठीक है, केवलादेव जो नेशनल पार्क है ये किस स्टेट में है? देखिए नेशनल पार्क्स के ऊपर क्वेश्चन मेरे भाइयों जरूर पढ़िएगा, जरूर पढ़िएगा नेशनल पार्क्स के ऊपर, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये नेशनल पार्क्स का, ऑलमोस्ट क्वेश्चन जो है इनमें से पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो केवलादेव जो है नेशनल पार्क, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है, ठीक है, तो ये है राजस्थान में, ठीक है। ये कहाँ पर है? राजस्थान में। इनमें से दो और हैं, अरुणाचल प्रदेश और असम, इनमें भी एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में है नमदापो, ठीक है, नमदापो नेशनल पार्क, और असम में, असम में कौन सी है? लास्ट डे मैंने बताया था असम का तो, ठीक है, असम और उत्तराखंड के दो दो नेशनल पार्क्स बताए थे, याद कीजिए। जिन दोस्तों नहीं देखे वीडियोस देखिए, सभी नए नए क्वेश्चन मिल रहे हैं आपको, ठीक है। तो वो है काजीरंगा पार्क, ठीक है, काजीरंगा नेशनल पार्क। चलिए ये आपको होमवर्क के लिए छोड़ता हूँ कि काजीरंगा नेशनल पार्क जो है वो किस लिए फेमस है, ठीक है। ऑलमोस्ट काजीरंगा के ऊपर क्वेश्चन आता है कि भाई काजीरंगा नेशनल पार्क का, तो काजीरंगा नेशनल पार्क जो है मेरे भाइयों वो किस लिए, किस जानवर की वजह से फेमस है, ये आपका होमवर्क है। एक क्वेश्चन हो गया आपके होमवर्क का, ठीक है। एक और क्वेश्चन आपको दूंगा बाद में। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं, 1913 में भारत की पहली फिल्म किसने बनाई थी, ठीक है। भारत की पहली फिल्म जो है 1913 में वो किसने बनाई थी? तो सबसे पहले जो फिल्म बनाई थी वो बनाई गई थी दादा साहेब फाल्के द्वारा, ठीक है, दादा साहेब फाल्के जी के द्वारा जो है सबसे पहली फिल्म बनाई गई थी। और एक आपकी नॉलेज के लिए एडिशनल क्वेश्चन बता दूं कि आलम आरा जो है, आलम आरा, ठीक है, ये पहली स्पीकिंग मूवी जो है, ये पहली स्पीकिंग मूवी थी आलम आरा, ठीक है, जिसमें बोला गया था, बातें की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सातवां है, चार मीनार की बात की गई भाई, चार मीनार जो है वो कहाँ पर है, ठीक है, चार मीनार कहाँ पर है, बहुत बढ़िया। देखिए मैं आपको एक एक चीज़ और इन सभी के बारे में, चार मीनार जो है वो हैदराबाद में, ठीक है, इसका आपका आंसर तो ये रहा, ठीक है। तो इंडिया गेट जो है, इंडिया गेट, इंडिया गेट कहाँ है? दिल्ली में। क्वेश्चन आता है गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? गेटवे ऑफ इंडिया, एक है गेटवे ऑफ इंडिया और एक है इंडिया गेट, ठीक है। गेटवे ऑफ इंडिया जो है वो मुंबई में है, ठीक है, ताज होटल के सामने, और न्यू दिल्ली में इंडिया गेट है, और श्रीनगर की फेमस चीज़ डल लेक है, ठीक है। ये तीनों जो हैं, इन तीनों के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो है नाम बता दिए हैं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर एट्थ देख लेते हैं कि commission, planning commission, planning commission जो है उसकी स्थापना कब की गई थी, प्लानिंग कमीशन कब इस्टेब्लिश्ड हुआ था, ठीक है। तो प्लानिंग कमीशन जो है 1950 में हुआ था। प्लानिंग कमीशन एक्चुअल में है क्या, देखिए आपने सुना होगा कई बार, अगर आप न्यूज़ देखते होंगे, कभी कभार देखी होगी, फाइव ईयर प्लान सुना होगा आपने, ठीक है, कि फाइव ईयर प्लान है भाई, ठीक है, फाइव ईयर प्लान रखा गया है, इसमें ये करेंगे वो करेंगे। तो वो जो फाइव ईयर प्लान की प्रोसीजर है, वो जो चीज़ चल के आई है, निकली है, तो वही प्लानिंग कमीशन के अंदर आ रहा है, ठीक है। फाइव ईयर प्लान जिसमें ये बनाते हैं, टारगेट लेते हैं, गवर्नमेंट्स जो भी होती हैं, पावर गवर्नमेंट्स होती हैं, रूरल गवर्नमेंट्स जो भी होती हैं रूलिंग वाली, वो फाइव ईयर का प्लान के अकॉर्डिंग पावर लेती हैं, ठीक है, शपथ लेती हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, जो भी वादे आपके रहते हैं गवर्नमेंट्स के। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, हाँ, कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन बाबा साहेब अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है, ऑप्शन सी बेसिक क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेंथ देख लेते हैं भाई कि मेडिटेरियन एंड कैप्रिकॉर्न लाइन जो है वो इनमें से किस किस कंट्री में से पास होती है, ठीक है, भूमध्य रेखा और मकर रेखा, ठीक है, कैप्रिकॉर्न लाइन और मेडिटेरियन लाइन इनमें से किस कंट्री से पास होकर जो है गुजरती है, तो वो गुजरती है इनमें से सिर्फ ब्राजील में, ठीक है, सिर्फ ब्राजील में गुजरती है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लीजिए, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के ऊपर क्वेश्चन है भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। राउंड टेबल के दो क्वेश्चन आते हैं, एक तो आता है फर्स्ट का कि फर्स्ट राउंड टेबल जो है वो कब हुई थी, और एक आता है सेकंड का, ठीक है, सेकंड की बात की जाती है। तो फर्स्ट जो है फर्स्ट हुई थी 1930 में, सेकंड हुई थी 1931 में, ठीक है, 1931 में हुई थी दूसरी। और दूसरी जो है ये किसके द्वारा होस्ट की गई थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस के द्वारा एंड महात्मा गांधी के द्वारा, ठीक है, महात्मा गांधी और इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है इनके द्वारा ये दूसरी वाली जो है वो होस्ट की गई थी। और पहली जो है, पहली कब हुई थी, इसकी डेट है नाइनटीन थर्टी, उन्नीस सौ तीस में जो है वो पहली की गई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लीजिए जल्दी से कि where is the capital of China, China की कैपिटल कहाँ पर है भाई, बीजिंग, ठीक है, बीजिंग जो है ये चाइना की कैपिटल है, ठीक है। टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, WhatsApp, WhatsApp group specially, WhatsApp दो ग्रुप बनाए हुए हैं, अगर एक फुल हो जाता है दूसरे में ज्वाइन कीजिए, ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। क्लास होने के बाद pdf जो है वो आपको ग्रुप पे दे दूंगा, ठीक है, ये वाली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है कि नथुला पास जो है कहाँ पर है भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कह रहा हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिख लो, नोटबुक लेके बैठा करो सभी दोस्त, जब भी पढ़ने बैठते हो लिख लिया करो, जो चीज़ें नहीं लगती हैं, जो चीज़ें नहीं होती हैं, जिनका मालूम नहीं होता वो लिख लो, ठीक है। नथुला पास की बात की गई है कि नथुला पास जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है, तो नथुला पास मेरे भाई सिक्किम में है, ठीक है, option number D, Nathula pass कहाँ पर है, सिक्किम में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लीजिए कि मेघदूत के लेखक कौन है, मेघदूत जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, बम्पर क्वेश्चन, दो मार्क्स देके जाएगा आराम से, ठीक है, कालिदास के द्वारा जो है वो मेघदूत लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है महाभारत के ऊपर कि भाई महाभारत जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है, बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया, सभी दोस्त आंसर दीजिए। लाइव चैट खुला हुआ दोस्तों, नीचे लाइव चैट में सभी दोस्त आंसर देते जाइए, जो बाद में देख रहे हैं लाइव होने के बाद कमेंट बॉक्स में आंसर देते जाइए सभी दोस्त, बहुत बढ़िया।
महाभारत वेद व्यास द्वारा, महर्षि वेद व्यास के द्वारा जो है वो महाभारत लिखी गई है। क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं, which of the following is not a compound. इनमें से कौन सा है जो कंपाउंड नहीं है, कौन सा यौगिक नहीं है? कंपाउंड को हिंदी में कहते हैं यौगिक, ठीक है। कंपाउंड कौन सा नहीं है इनमें से? तो एफ ई, एफ ई क्या होता है भाई? एफ ई किसका केमिकल नेम है? कौन से केमिकल का ये केमिकल नेम का जहाँ, हाँ कौन से एलिमेंट, केमिकल एलिमेंट्स का नेम है ये? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एफ ई बोलते हैं आयरन को, ठीक है, आयरन को एफ ई बोलते हैं। और अगर आयरन का एटॉमिक नंबर की बात की जाए तो आयरन का एटॉमिक नंबर जो है वो क्या रहेगा? 26, ठीक है, 26 इसका एटॉमिक नंबर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी के साथ एयर पोल्यूशन के ऊपर क्वेश्चन है भाई कि वायु प्रदूषण किस किन कारणों से होता है। ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं C O two, S O two, smoke and all. इनमें से किसकी वजह से जो पोल्यूशन होता है? कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से होता है, मालूम है, ठीक है। स्मोक की वजह से होता है कि नहीं होता है? ठीक है, स्मोक की वजह से भी होता है, कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से भी होता है। बीच में बचा एसओ टू। एसओ टू क्या चीज़ होती है? एसओ टू होता है सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, एसओ टू है सल्फ्यूरिक एसिड, तो सल्फ्यूरिक एसिड की वजह से भी पोल्यूशन होता है। तो इसमें हमारा आंसर जो है वो क्या रहेगा? आंसर रहेगा option number D, all of this, carbon dioxide, sulphuric acid और स्मोक, इन सभी की वजह से जो है पोल्यूशन होता है। क्वेश्चन नंबर 18 देख लीजिए, बायोलॉजी के फादर किसे है? अरिस्टोटल कहाँ है? अरिस्टोटल है ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है, अरिस्टोटल को फादर ऑफ बायोलॉजी के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि function, functional unit of kidney is, functional unit of kidney is, kidney का काम क्या है? ठीक है, मेन जो है वो कहाँ पर काम होता है? लीवर में, नेफ्रॉन, या फिर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर आ रहे हैं, देते जाइए सभी दोस्त, आंसर देने की ट्राई कीजिए, गलत सही जो भी आपके माइंड में आ रहा है आंसर देते जाइए कमेंट बॉक्स में, बिल्कुल। तो नेफ्रॉन बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। फंक्शनल यूनिट क्या है किडनी का? नेफ्रॉन, ऑप्शन नंबर बी इसमें आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर आ गया है भाई ट्वेंटी कि main sugar found in grapes is, grapes जो होते हैं, अंगूर जो होते हैं, उनमें जो मेन शुगर पाई जाती है, ठीक है, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, शक्कर जो होती है, ठीक है, तो वो क्या होती है, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं ग्लूकोज, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे दोस्त, बिल्कुल सही आंसर सभी का। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं ट्वेंटी वन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सभी के सभी विटामिन जो है इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सुन लीजिए इन चारों विटामिन की क्वेश्चन आता है कि कौन से विटामिन की कमी से कौन सी बीमारी होती है, ठीक है। सबसे पहले हम चलेंगे विटामिन ए के साथ। विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारी होती है भाई? नाइट ब्लाइंडनेस होता है, ठीक है।
नाइट ब्लाइंडनेस की होती है। इसमें रॉड सेल जो है वो कम हो जाते हैं। एक होते हैं रॉड सेल, एक होते हैं कोन सेल। रॉड सेल की वजह से रात को देखने में हेल्प होती है और कोन सेल की वजह से दिन को देखने में, ठीक है। इसमें रॉड सेल कम होते हैं। फिर आ जाइए भाई विटामिन बी पे। विटामिन बी की वजह से कौन सी बीमारी होती है? बेरी बेरी, ठीक है। फिर आ जाइए विटामिन सी पे। विटामिन सी की वजह से क्या होता है? स्कर्बी, स्कर्बी रोग होता है, ठीक है। और विटामिन डी की वजह से होता है रिकेट्स, ठीक है। बहुत बढ़िया, कवर हो गए चारों की चारों विटामिन से कौन कौन सी डिजीज होती है, beri beri, scurvy, night blindness and rickets. याद कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, इसके रिलेटेड आपको एक आधा क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 देख लीजिए कि कितने पेयर्स जो है वो होते हैं सलाइवरी ग्लैंड्स के, ठीक है। टोटल सलाइवरी ग्लैंड्स अगर पूछ लिया जाए, टोटल पूछ लिया जाए कि टोटल कितने होते हैं, टोटल होते हैं मेरे भाइयों छः, ठीक है, टोटल होते हैं सिक्स। और अगर बात की जाए पेयर्स की तो पेयर्स आ गए हमारे कितने, थ्री, ठीक है। पेयर्स बोले तो जोड़े, ठीक है, जोड़े तीन हो गए और टोटल जो है वो छः हो गए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देख लीजिए कि carbon atoms in glucose, glucose में कार्बन एटम कितने होते हैं, बिल्कुल बेसिक है सिक्स, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। कार्बन एटम्स कितने होते हैं ग्लूकोज में, सिक्स, ऑप्शन नंबर सी इसमें सही रहेगा। जो कुछ क्वेश्चंस दोस्तों, एक चीज आपको बता दूं, जो कुछ क्वेश्चंस आपके लिए नए हैं, जो क्वेश्चंस आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं, जो आपके नहीं मालूम है, प्लीज नोटबुक लेके बैठिए एक साथ में, ठीक है। एक नोटबुक लेकर बैठिए, पेन लेकर बैठिए, जितना टाइम भी आप पढ़ रहे हैं नोटबुक और पेन रखें। जो जो क्वेश्चंस आपके लिए नए हैं, जो क्वेश्चंस आपको नहीं आते हैं, उनको लिखते जाइए, ठीक है, उनको लिखते जाइए। बाद में जब आप रिवीजन करेंगे, एक दो बार रिवीजन करेंगे तो वो क्वेश्चंस जो है आपको दिमाग में बैठ जाएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी के साथ हम, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर कि एयर, हवा जो है वो क्या है, ठीक है, हवा जो है वो क्या है। देखिए ऐसे क्वेश्चंस में सिंपल दिमाग लगता है, सिंपल, ठीक है। ऑप्शन नंबर पहला उन्होंने बोला कि वेटलेस, गलत है ऑप्शन पहला। क्या हवा का वजन नहीं होता? होता है, डेफिनेटली वजन होता है हवा का, क्यों नहीं होता। एक गुब्बारे में हवा फिल करो, हीलियम को छोड़ के हवा करो, हवा, ठीक है, नॉर्मल एयर फिल करो, गुब्बारा नहीं उड़ेगा, नीचे आ जाएगा, वेट होता है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन ही गलत हो गया, मतलब पहला ऑप्शन गलत हुआ, ठीक है। बहुत का जो था बहुत भी गलत हो गया, क्योंकि ये दोनों तो नहीं हो सकते, ठीक है। तो बचा के पीछे ऑनरस, ठीक है, ऑनरस जो है एयर is an onerous, ठीक है। ऑनरस क्या होता है कि वह ऐसी चीज, इसका मीनिंग स्पेसिफिक क्या होता है कि जिसके साथ डील करना डिफिकल्ट हो, ठीक है, डिफिकल्ट टू डील, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर बी इसमें आपका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखते हैं, अमीबा के ऊपर क्वेश्चन है भाई, नाइन्थ क्लास की eighth class, eighth ninth class का क्वेश्चन है, ठीक है। अमीबा जो है वो क्या है? Amoeba is a unicellular, multicellular या फिर बोथ। तो अमीबा जो है वो यूनिसेलुलर होता है, ठीक है। अमीबा में सिंगल सेल होता है, ठीक है। जैसे ह्यूमन बॉडी है, इसमें बहुत अनगिनत सेल है, ठीक है, लाखों करोड़ों के अरबों के हिसाब से सेल है। वैसे अमीबा की बात की जाए, अमीबा के अंदर सिर्फ एक सेल होता है, ठीक है। हमारे अगर कोई एक पार्ट ले लीजिए, अगर एक फिंगर ले लीजिए, उंगली ले लीजिए, उसमें भी अनगिनत सेल हैं, ठीक है।
तो वैसे अमीबा जो है उसमें सिर्फ एक सेल होता है, ये इसी में से अपने एक सेल के अकॉर्डिंग ही इस पे चलते चलते फिर दूसरे पार्ट में डिवाइड होता है, ठीक है, फिर दूसरा इस दो अमीबा बन जाते हैं, टूट जाते हैं, फिर ऐसे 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 बनते हैं अमीबा, ठीक है, ये दो सेल बाद में अलग हो जाते हैं, फिर दो अमीबा बन जाते हैं, ऐसे ऐसे इनकी जो है ग्रोथ होती है, रिप्रोडक्शन जो है इनकी वो इस तरह से होती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 देख लेते हैं कि रिमोट का, टीवी का जो रिमोट होता है उसमें कौन सी वेव्स जो है वो होती हैं, इंफ्रा वेव्स होती हैं, इसमें ये चीज़ दिमाग में बिठा लें, ठीक है, टीवी के रिमोट में इंफ्रारेड, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। उम्मीद कर रहा हूँ कि कुछ ना कुछ आपको नया सीखने को मिल रहा होगा जो कि आपको एग्जाम में हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन कहता है कि which of the one following particles has the lowest energy, इनमें से कौन सा पार्टिकल है जिसमें सबसे कम एनर्जी होती है, सबसे लो होता है, ठीक है। तो अल्फा भाई जो है अपना ये सबसे शरीफ है, ठीक है, अल्फा सबसे शरीफ है, सबसे मासूम है, ठीक है, इसमें होती है lowest energy, option number A इसमें अपना बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 28, 28 क्वेश्चन है कि number of isotopes in hydrogen, hydrogen में कितने आइसोटॉप्स होते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एच सिंबल से होता है, बिल्कुल, तो हाइड्रोजन में होते हैं 3, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। मैं एक बार फिर से कह रहा हूँ, नोटबुक पे लिखते जाइए, लिखते जाइए, हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। क्वेश्चन नंबर है 29, इलेक्ट्रिक करंट्स जो है वो flow due to the movement of, electric current जो है वो किसकी मूवमेंट पे जो है वो फ्लो करता है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या फिर फोटॉन। फोटॉन तो ऐसे ही दिख दिया ऑप्शन में, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक करंट की जो मूवमेंट होती है वो किसके फ्लो के ऊपर होती है, वो होती है इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसमें जो आपका बिल्कुल सही रहने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 है, आर्थिस्ट, आर्थिस्ट डिजीज, गंठिया, गठिया, गठियों का रोग जो है, ठीक है, वो किसके संबंधित है, गठियों का रोग, ठीक है, बहुत बढ़िया। बेसिक टीवी में एड्स देखते होंगे भाई आप इसकी, ठीक है, ये क्वेश्चन तो सभी दोस्तों को आना चाहिए। देखिए दो तीन क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जो बम्पर क्वेश्चन होंगे, बिल्कुल बेसिक लेवल के, वो तो मैं कहता हूँ कि सभी को आएंगे ही आएंगे ऑलमोस्ट, ठीक है। तो गठियों का रोग जो है वो जॉइंट्स में होता है। जॉइंट्स कौन से, कोई भी जॉइंट हो गए, जैसे घुटने हो गए, और ठीक है, उसके बाद बाजुओं के जॉइंट्स हो गए, ठीक है, आर्म्स के जो आर्म जॉइंट हो गया, घुटनों का जॉइंट हो गया, ये होते हैं गठिए, ठीक है। जहाँ पर भी जोड़ होते हैं वहाँ उसे कहते हैं गठियों का रोग, ठीक है। तो अपने क्वेश्चन जो है वो 30 हो चुके हैं। सभी दोस्तों से एक बार रिक्वेस्ट है कि जल्दी से अपना स्कोर बता दीजिए, कितने कितने क्वेश्चन जो आपके सही गए हैं, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों एक बार लाइक कर दे वीडियो को सभी दोस्त, और जो कुछ दोस्त नए हैं अपने साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले सभी वीडियोस जो आपके तक पहुंचते रहें, आपको मिलते रहें, ठीक है, एग्जाम में आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। और ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक दिए रहेंगे नीचे, ठीक है, वहाँ पे आपको pdf जो है वो कल सुबह मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नए क्वेश्चनों के साथ फिर से नई क्लासेस में, तब तक के लिए मेरे भाइयों जय हिंद, जय भारत।